जीतेंगे हम ये खुद से वादा करो, जीतेंगे हम ये खुद से वादा करो, कोशिश हमेशा ज्यादा करो, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, किस्मत भी रूठे पर हिम्मत ना टूटे, मजबूत अपना इतना इरादा करो, मजबूत अपना इतना इरादा करो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Samsher Singh Srivastava और आप देख रहे हैं mastermind academy official YouTube channel. तो आज के सेशन में हम फिर से आपके लिए लेकर के आए हैं Class 10th का जो Bihar Board का एग्जाम होने वाला है, उसमें आप सभी जानते हैं कि Maths के सौ, सौ मार्क्स के पेपर होते हैं Class 10th में, जो, जो एग्जाम 2023 में होने वाला है। तो आप उसमें objective questions का बहुत ही अहम रोल होता है। तो उसमें आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं samantar shreni यानी ap जिसको हम बोलते हैं arithmeticprogression का part_2। हमने पहला पार्ट में, क्योंकि टोटल objective questions इसमें 38 है, यानी ये सारे क्वेश्चन MBD_Guide आप जानते हैं आपके Class 10th के एग्जाम के लिए बहुत ही, अ, बेस्ट एग्जाम है Bihar Board के लिए, सॉरी, अ, बेस्ट गाइड होता है जहां से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है और उसमें वे सारे क्वेश्चन शामिल है जो आपके पहले एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलिए अब उसी गाइड से हम सारे objective questions लेकर के आए हैं। तो आज, अ, part_2 है, पहला पार्ट हमने, अ, किया था लास्ट क्लास में, तो आपने वो वीडियो जरूर देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के उसे देख ले। और चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 से, यानी टोटल 38 क्वेश्चन है, जिसमें पहला पार्ट में हमने 119 तक देखा था। तो चलिए शुरू करने से पहले एक बार जोर से नारा लगाएंगे, भारत माता की जय, जय बिहार, जय बिहारी। तो क्वेश्चन नंबर 20 आपके स्क्रीन पे है, देखिए क्या है। samantar shreni यानी बी प-, 25 20 15 का कौन सा प्रथम पद ऋणात्मक पद है। यानी मुझे एक ap दिया हुआ है और इसका ap देख रहे हैं, इसका d जो है वो माइनस में है, यानी ये ap जो है वो घटता हुआ है, यानी घटता है इसका वैल्यू। यानी जैसे कि मान लीजिए टी वन है तो 25 है, टी टू है तो 20 है, टी थ्री है तो 15 है, मतलब इसका वैल्यू घट रहा है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप ए की वैल्यू यहां पर लिखेंगे तो 25 होगा, ठीक है। अगर आप डी की वैल्यू लिखेंगे तो 20 माइनस 20 माइनस 25 होगा, यानी ये माइनस फाइव होगा, है नहीं। और आपको निकालना है कौन सा पद ऋणात्मक होगा, तो हम ऋणात्मक कौन सा पद होगा ये मुझे नहीं पता है। हम क्या करते हैं, पहले कौन सा पद जीरो होगा, इस क्वेश्चन को जब भी आप सॉल्व करें तो पहले कौन सा पद जीरो होगा आप ये निकाल लेते, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि इसका एनथ टर्म क्या होगा, जीरो होगा। और अगर जो टर्म जीरो आ गया तो जीरो के बाद जो पद आएगा वो क्या आएगा, माइनस में ही आएगा। तो हम पहले इसका निकालते हैं कि कौन सा पद जीरो आता है, ठीक है। उसी से ये क्वेश्चन हमारा बनेगा, क्योंकि जीरो के बाद जो प्रथम पद आएगा वो क्या आएगा, ऋणात्मक आएगा, तो ये घटता हुआ ap है। तो देखिए अब हम निकालते हैं इसमें, आ, ए की वैल्यू डालते हैं 25 प्लस एन की वैल्यू डालते हैं, एन टर्म तो हम माने ही है, n minus one into D की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव इक्वल टू हम क्या मान लेते हैं, जीरो। अब यहाँ से एन की वैल्यू हम निकाल सकते हैं इजीली। कैसे निकाल सकते हैं, 25 लिख सकते हैं, प्लस एन लिख सकते हैं, प्लस फाइव लिख सकते हैं, है नहीं। सॉरी सॉरी सॉरी, एक मिस्टेक हो गया, एक मिनट एक मिनट, और यहाँ पर देखिए यहाँ तो 25 रहेगा ही रहेगा, और यहाँ माइनस फाइव से इसमें मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा माइनस फाइव एन, और ये माइनस फाइव को जब वन से मल्टीप्लाई होगा माइनस वन से तो ये प्लस फाइव बन जाएगा, इक्वल टू क्या आ गया जीरो। अब देखिए 25 और 5 कितना होता है 30, यानी माइनस पाँच एन बराबर ये 30 जो बनेगा वो उसको आगे ले जाएंगे तो ये माइनस तीस हो जाएगा, यानी ये अगर इसको कैंसिल करेंगे तो माइनस पाँच से ये कटेगा तो क्या आएगा छः, यानी एन की वैल्यू क्या आ गया छः, और एन की वैल्यू अगर छः आ गया तो ये छठा पद इसका मतलब इसका जीरो होगा, और छठा पद अगर जीरो होगा तो छठा का अगला पद जो आएगा वो क्या आएगा माइनस में आएगा, इसका मतलब छठा के बाद कौन पद होता है सातवां, यानी इसका सातवां पद जो होगा वो क्या होगा जीरो होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा सही आंसर, ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो याद रखिएगा बी इसका सही आंसर है। अगला हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, आइए इसको देखते हैं। ट्वेंटी वन है तो ये ट्वेंटी वन क्या कहता है कि यदि ये पहला पद है और थ्री एक्स और फोर एक्स प्लस वन समांतर श्रेणी में है तो एक्स का वैल्यू मुझे चाहिए। ये x plus two A one की वैल्यू है, ये ए टू की वैल्यू है और ये ए थ्री की वैल्यू है, है नहीं। तो देखिए ए वन की वैल्यू एक्स प्लस टू है, ए टू की वैल्यू थ्री एक्स है और ए थ्री की वैल्यू फोर एक्स प्लस वन है। तो आप जानते हैं कि मुझे इसको एक्स की वैल्यू निकालना है, तो आप सभी जानते हैं कि हमेशा कि डी अगर समांतर श्रेणियां होता है तो उसकी डी की वैल्यू क्या होती है, हर जगह समान होती है। अगर ap में कोई श्रेणी है तो उसका डी समान होगा, इसका मतलब डी इक्वल टू आप सभी जानते हैं जिसको कॉमन डिफरेंस सी डी भी बोलते हैं, यहाँ पर three x minus x plus two, यानी ये हुआ क्या, ये ए टू था, ये ए वन था, ये ए थ्री था। तो यहाँ पर हम क्या निकाल रहे हैं, A two minus A one equal to होगा, इक्वल टू होगा किसके, A three minus A two के। तो ए थ्री यहाँ पर क्या है फोर एक्स प्लस वन और ये माइनस होगा किसके साथ, थ्री एक्स के साथ। अब देखिए इसको हम आगे बढ़ाते हैं तो यह जाएगा three x minus x minus two, है नहीं, ये माइनस दोनों में क्या हो गया गुना हो गया। और इधर देखिए चार एक्स प्लस वन और ये जाएगा माइनस थ्री एक्स हो गया। अब देखिए <clears throat> थ्री एक्स में से एक्स जाए, थ्री एक्स में से एक्स जाएगा तो क्या बचेगा टू एक्स बचेगा, माइनस टू हो गया, इक्वल टू में चार एक्स में से थ्री एक्स जाएगा तो क्या बचेगा एक्स प्लस वन बचा। अब ये एक्स अगर इधर जाएगा तो टू एक्स में से एक्स घटेगा तो एक्स बचेगा, और अगर ये इधर जाएगा तो इधर जाके क्या हो जाएगा थ्री, यानी एक्स की वैल्यू कितना निकल करके आया थ्री। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सी सही आंसर हो जाएगा, तो इक्कीस का सी सही आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ये देखिए ट्वेंटी टू में क्या है कि samantar_shreni टू सेवन ट्वेंटी और का दसवां पद क्या होगा, इसका मुझे दसवां पद चाहिए। तो ए की वैल्यू सबसे पहले क्या है, टू है। डी की वैल्यू क्या है, सेवन माइनस टू यानी फाइव। तो दसवां पद चाहिए यानी ए टेन चाहिए, और दसवां पद क्या होता है फॉर्मूला, ए प्लस सीधा लिखेंगे नाइन डी, और ए की वैल्यू क्या है टू प्लस नौ, और डी की वैल्यू कितना है फाइव, फाइव तो कितना आ जाएगा सैंतालीस, टू प्लस और नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी क्या आ जाएगा सैंतालीस, फोर्टी सेवन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा सही आंसर सी हो जाएगा, फोर्टी सेवन इसका सही आंसर हो गया। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ये देखिए ट्वेंटी थ्री क्या है, root two, root eight, root eighteen, root thirty two का पदांतर मतलब कॉमन डिफरेंस, सार्व अंतर, इसी को हम दूसरे भाषा में बोलते हैं क्या, सार्व अंतर, पदांतर को ही कहते हैं सार्व अंतर। सी डी निकालना है यानी डी निकालना है। तो कैसे पहले इसको देखिए, ap को पहले थोड़ा तोड़ के लिखते हैं रूट से, इसको हम लिखने रहने देंगे रूट टू ही है नहीं, इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे टू रूट टू, इसको हम क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे थ्री रूट टू, इसको क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे चार रूट दो। और तब मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, डी की वैल्यू चाहिए। डी की वैल्यू कैसे निकलेगा, देखो आ जाओ मैं बताता हूँ डी की वैल्यू। तो डी निकालने के लिए इसमें से इसको घटाना पड़ेगा, इसमें से इसको घटाना पड़ेगा, तो two root two minus root two बराबर कितना होगा, रूट टू। यहाँ घटाएंगे यानी three root two minus root two क्या होगा, आ, ये हो जाएगा, यहाँ भी आपका सॉरी टू रूट टू, तो यहाँ भी आएगा रूट टू, यानी कॉमन डिफरेंस का क्या बन रहा है, रूट टू बन रहा है। तो ऑप्शन नंबर सही आंसर होगा ए, इसका क्या है सही आंसर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है वह है कि samantar_shreni चौदह नौ चार माइनस एक माइनस छह का एनमा पद क्या होगा, यानी इसका एनथ एनमा पद निकालना है। ठीक है, तो आइए ए की वैल्यू कितना होता है चौदह, डी की वैल्यू कितना होता है नौ में चौदह गया तो माइनस पाँच है नहीं, और एनमा पद निकालना है इसका मुझे, तो हम लगा लेते हैं फॉर्मूला डायरेक्ट। एनमा पद क्या होता है, A plus N minus one into D. A की वैल्यू कितना है चौदह प्लस एन की वैल्यू पता नहीं, निकालना है मुझे एनमा पद। डी की वैल्यू कितना आया, डी की वैल्यू आ गया हमारा कितना माइनस पाँच आ गया। अब इसको सॉल्व करोगे तो चौदह माइनस पाँच से इसका गुना होगा तो क्या होगा माइनस पाँच एन, और यहाँ करोगे तो प्लस पाँच, यानी चौदह पाँच क्या हो जाएगा उन्नीस, यानी इसका वैल्यू आएगा उन्नीस माइनस पाँच एन। कहाँ पर है उन्नीस माइनस पाँच एन, ऑप्शन नंबर बी में है, तो यही ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस माइनस पाँच एन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव।
कि बंटन एक दो तीन डॉट डॉट एन का माध्य क्या होगा। तो याद रखिएगा जब भी अगर लगातार संख्या है, है ना, एक से लेके एक है, दो है, तीन है, डॉट डॉट, यानी लगातार संख्या एन तक, तो इसका माध्य होता है direct N plus one by two होता है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जैसे मान लीजिए आपको कोई कहे एक दो तीन चार पाँच का बताओ माध्य, तो क्या लिखोगे, पाँच जोड़ एक बट्टा कितना लिख दोगे दो, यानी क्या हो जाएगा छह बट्टा दो, यानी काटेंगे तो तीन, है नहीं। और वैसे भी आप देखोगे तो माध्य इसका क्या बनता है, दो पद इधर दो पद इधर, बीच का पद यही ना है तीन, तो वही हो जाता है, ठीक है। तो सही आंसर होगा इसका, याद रखिएगा सही आंसर इसका हो गया हमारा ऑप्शन नंबर सी हो गया सही आंसर ये सी, है ना, सॉरी एक मिनट, हाँ ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन है question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है कि यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सार्व अंतर डी हो तो इसके प्रथम एन पदों का योगफल क्या होगा। याद रखिएगा प्रथम एन पदों का डायरेक्ट फॉर्मूला है N by two into two A plus N minus one D, इसका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला ट्वेंटी सेवन देखिए, ट्वेंटी सेवन नंबर है, निम्नलिखित में कौन सा समांतर श्रेणी में नहीं है। तो देखिए ये A, A plus D, A plus two D, A plus three, ये तो ऑलरेडी समांतर श्रेणी में, आप घटा करके देखोगे तो हर जगह माइनस ए कटेगा, हर जगह क्या ऑप्शन डी आएगा, इधर भी घटाओगे यानी इसमें से इसको घटाओगे तो भी डी आएगा, इसमें से घटाओगे फिर भी डी आएगा, तो ये तो ap में है, ये, ये भी ap में है, ये रूट टू है, इसको अगर आप तोड़ोगे रूट आठ को तोड़ोगे तो ये हो जाएगा क्या दो रूट दो, फिर अठारह को तोड़ोगे तो तीन रूट दो, यानी ये दो रूट दो रूट दो का अंतर है, तो ये भी ap में है। ये भी अगर घटाएंगे तो ap में है, जैसे दे लीजिए एक बटा तीन माइनस एक बटा दो अगर करेंगे तो क्या होगा, छह आएगा, तीन दूना छः, दो माइनस दो तिया छः, क्या आ गया माइनस एक बटा छः हो गया, नहीं चलिए एक बटा छः में से घटाते हैं एक बटा तीन तो क्या आता है, फिर छः आएगा, एक आएगा, तीन दूना छः दो आएगा, माइनस एक बटा छः, देख रहे हैं सार्व अंतर डी कितना आ गया माइनस एक बटा छः माइनस एक बटा छः, तो ये भी ap में है, तो हमारा आंसर जो ap में है वो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी ap में है नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, ये हमारा ap में नहीं है तो सी इसका सही आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला question, question number twenty eight, question number twenty eight कह रहा है कि समांतर श्रेणी दो सात बारह डॉट डॉट का दस पदों का योगफल बताना है, दस पदों का योग क्या होगा। तो देखिए ए की वैल्यू कितनी है, दो है, है ना, डी की वैल्यू कितनी है, सात में से दो जाएगा कितना आएगा पांच, और दस पदों का योग मुझे चाहिए यानी एस टेन चाहिए, तो एस टेन वाला फॉर्मूला क्या होगा, फॉर्मूला डायरेक्ट आप जानते ही है, फॉर्मूला होता है N by two into two A plus N minus one into D, यही ना होता है, तो यही होता है। तो एन की वैल्यू आप क्या डाल दोगे, एन की वैल्यू डाल दोगे कितना दस, दस बट्टा दो डालोगे, दो गुना ए की वैल्यू कितनी है दो, तो वो दो आएगा, एन की वैल्यू कितनी है दस, दस माइनस एक इंटू डी की वैल्यू कितना है फाइव, यहाँ फाइव लिख लो, है नहीं। अब इसको सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ दो से काट लो पाँच आया, दो पंच दस, यानी पाँच तो आ ही गया, अंदर में रूट के अंदर में चार आया और दस में से जाएगा नौ, नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस आ गया है नहीं। इसको करेंगे तो पाँच गुना क्या आ जाएगा उनचास, तो ये हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस के पाँच हासिल चार, पाँच होगा बीस, चार चौबीस, दो सौ पैंतालीस इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो गया दो सौ पैंतालीस, अट्ठाईस का ए सही आंसर हो गया, ठीक है, दो सौ पैंतालीस, है नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, याद रखिएगा, ये चालीस पदों का योग नहीं होगा यहाँ पर, ये होगा दस पदों का योग, ठीक है। और तब इसका सही आंसर भी हमारा मिल जाएगा बुक से, तो आप सही कर लेंगे, ये क्वेश्चन में मिस्टेक है। अब देखिए हम कर लेते हैं, आपको क्या करना है, इस, इस, इसका अलग सम निकालना है, इसका अलग सम निकालना है और उसको कर लेंगे सॉल्व। तो ऊपर में पहले सॉल्व कर लेते हैं, इसका सम हम पहले कर लेते हैं, ठीक है, कितना आता है चलिए कर लेते हैं। तो इसका सम जब करेंगे ऊपर वाले का तो क्या होगा, फॉर्मूला तो वही लगेगा, एन पदों का योग निकालना है तो हम डाल देते हैं n by two into two A, तो दो गुना तीन two A plus n minus one into D, n minus one into D की वैल्यू कितनी होगी, पाँच में से तीन जाएगा दो, दो, ये हमारा हो गया। नीचे में अगर आप करोगे तो नीचे में ए की वैल्यू क्या, सॉरी दस पदों का योग निकालना है, ये हुआ हमारा एन की वैल्यू, तो आप इसको लिखोगे दस बट्टा क्या लिखोगे दो, है नहीं, और टू ए तो दो गुना क्या लिखोगे पाँच, two A plus N, N की जगह यहाँ पर हमको नीचे में क्या डालना है दस माइनस एक इंटू डी की वैल्यू कितनी है तीन, ठीक है। अब इसको क्या करोगे देखो एन बाई टू इंटू तीन दूना क्या होगा छः, और प्लस का क्या बनेगा टू एन बनेगा, है नहीं, और क्या बनेगा माइनस का टू बन जाएगा, ठीक है। नीचे में क्या आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा हमारा देखो दो पंचे दस कर लेंगे और यहाँ पांच दूनी कितना होगा दस, ठीक है ना। पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, दस में से एक जाएगा नौ, नौ तिया कितना हो जाएगा सत्ताईस, और सत्ताईस और दस कितना हो जाएगा सैंतीस, और सैंतीस पंचे क्या हो जाएगा सैंतीस पंचे हो जाएगा आपका तीस पंचे डेढ़ सौ, सात पंचे पैंतीस, एक सौ पचासी, है ना, ठीक। और इक्वल टू में क्या आ जाएगा, इक्वल टू में यहाँ पे है लिखा हुआ सेवन, यहाँ पे सेवन आ जाएगा, ठीक। अब देखो क्या होगा, ये आगे जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इधर कर लेते हैं, ये एन बाई टू तो रहेगा ही रहेगा, और इन टू में ये छः में से दो घट जाएगा तो चार बच जाएगा, चार प्लस क्या बच जाएगा टू एन, है ना, इक्वल टू में अगर गुना करते हो तो सात पंचे पैंतीस के पाँच हासिल तीन, आठ सौ छप्पन तीन उनसठ के नौ हासिल पाँच, सात पाँच बारह सौ पंचानवे, है नहीं। अब देखो ये दो से ये कट जाएगा, दो दूनी चार, यहाँ भी दोनों में क्योंकि प्लस में है ना दोनों, दोनों में कॉमन आकर समझो कट गया, तो ये एन बचा केवल, ये पूरा एन बचा, यानी फाइनली हमारा क्या बच रहा है अगर हम देखें सॉल्व करें तो यहाँ पे क्या बच रहा है देखो, यहाँ पे बच रहा है हमारा एन इंटू कोष्ट में बचा टू प्लस है ना एन बच गया, और इक्वल टू में क्या बचा? बारह सौ पंचानवे, ठीक। इसको करेंगे आगे तो ये टू एन हो जाएगा और ये बच जाएगा प्लस एन स्क्वायर और ये हो गया बारह सौ पंचानवे, ठीक। ये हो जाएगा डायरेक्ट इसको कर लेते हैं n square plus two n minus बारह सौ पंचानवे इक्वल टू ज़ीरो। अब क्या करेगा, बारह सौ पंचानवे को क्या करना पड़ेगा हमको, है नहीं, बारह सौ पंचानवे को करना पड़ेगा फैक्टराइज, ठीक है। इसको करेंगे फैक्टराइज तो जानते हो क्या बनेगा, इसमें आएगा पैंतीस गुना क्या आ जाएगा सैंतीस, ठीक। तो यानी इसको हम लिख सकते हैं एन स्क्वायर, है नहीं, और प्लस सैंतीस एन माइनस पैंतीस एन माइनस बारह सौ पंचानवे इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, ठीक है। क्या हो गया हमारा, आ, ये हमारा फाइनल आया एन स्क्वायर, यानी मुझे इसको सॉल्व करना है, मुझे सॉल्व करना है एन स्क्वायर प्लस सैंतीस एन माइनस पैंतीस एन माइनस बारह सौ पंचानवे इक्वल टू ज़ीरो, इसी को ना। अब देखो, अब यहाँ पे कॉमन लोगे एन तो ये क्या बचेगा, एन प्लस क्या बचेगा सैंतीस, यहाँ कॉमन लोगे पैंतीस तो यहाँ बचेगा एन प्लस सैंतीस बराबर ज़ीरो। अब देखो यहाँ एक आ गया एन माइनस पैंतीस आ गया और एक आ गया एन प्लस सैंतीस इक्वल टू ज़ीरो, तो एन की वैल्यू आ गई पैंतीस और क्या आ गई माइनस सैंतीस, तो पदों की संख्या कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, ये अमान्य हो जाएगा, पैंतीस आंसर हो जाएगा, एन की वैल्यू कितना आ जाएगा पैंतीस, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो गया, याद रखिएगा पैंतीस, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है, एक मिनट, हाँ। थर्टी है कि एक से लगातार तीन प्राकृतिक संख्या का माध्य निम्न में से कौन सा होगा। एक से लगातार तीन प्राकृतिक संख्या का माध्य, भाई एक से लेकर तीन लगातार प्राकृतिक संख्या क्या है, एक है, दो है, तीन, इसका माध्य पूछ रहा है, तो क्या होगा, तीनों को जोड़ दो और बट्टा में तीन कर दो, यानी छह बट्टा तीन, ये सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। हल्का क्वेश्चन था ये। थर्टी वन देखिए, थर्टी वन कह रहा है कि ए पी, किसी एपी का सामान्य पद थ्री एक्स प्लस फाइव है तो इसका सार्व अंतर निकालना है, तो यानी ए एन की वैल्यू निकलता है यहाँ पर थ्री एक्स प्लस फाइव से, और सार्व अंतर मुझे निकालना है, तो पहले आप यहाँ पे एक्स वैल्यू अगर वन डाल लो, एक बार टू डाल लो, है कि नहीं, तो जब वन डालेंगे तो थ्री गुना वन प्लस फाइव ये क्या हो जाएगा पाँच तीन आठ, जब टू डालेंगे तो तीन गुना दो प्लस पाँच यानी ये हो जाएगा ग्यारह, तो सार्व अंतर करेंगे तो ग्यारह में साठ गया तो तीन होगा सार्व अंतर, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, इकतीस का सी सही आंसर है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कह रहा है कि प्रथम तीन संख्याओं का माध्य क्या होगा। तो भाई प्रथम तीन संख्या एक दो और तीन ही होता है, इसका अगर माध्य कोई कहेगा तो क्या होगा, छह बट्टा तीन कटेगा, तीन दूना छह दो होगा, बत्तीस का ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इसको देखते हैं आइए। थर्टी थ्री है कि निम्नांकित में से कौन सा समांतर श्रेणी ap में है, यानी ap में कौन सा, देखिए ये तो कभी ap में हो नहीं सकता है नहीं। ap में दो, यहाँ देखिए अंतर कितना का, दो का, यहाँ अंतर चार, यहाँ अंतर आठ, तो ये ap में है नहीं। एक में से तीन जाएगा दो बचेगा, नौ में से तीन जाएगा छह बचेगा, अलग अलग आ रहा है, ये भी अंतर नहीं। दो से माइनस छः है, यहाँ पर क्या लिखा है माइनस दो, ठीक है ना, और इधर क्या लिखा है दो, ये था, ये सही था, ऑप्शन नंबर डी ही इसका सही आंसर है, यही इसका ap में है, ये सही आंसर है। आप देख सकते हैं माइनस छः में से माइनस दस जाएगा, यानी प्लस दस हो जाएगा, ये आएगा चार। फिर आप घटाएंगे माइनस दो में से माइनस माइनस छः करेंगे तो ये प्लस बन जाएगा पूरा, और ये भी चार हो जाएगा, यानी यही ap में है हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन थर्टी फोर देखिए, थर्टी फोर कह रहा है कि ap दस सात चार का तीसवां पद क्या होगा। लो भाई, तो ए की वैल्यू कितना हुआ दस, डी की वैल्यू कितना हुआ माइनस तीन, तीसवां पद निकालना यानी ए थर्टी, ए थर्टी क्या होगा A plus twenty nine D, A की वैल्यू कितना है दस plus twenty nine into D की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, यानी हो गया दस, उन्नीस तिया क्या, उनतीस तिया क्या होता है सत्तासी, माइनस सत्तासी, ठीक है ना, माइनस सत्तासी, इसको करेंगे तो माइनस सतहत्तर हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा माइनस सतहत्तर, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स देखिए, ap माइनस तीन माइनस एक बटा दो और दो का ग्यारहवा पद बताएं, तो ए का वैल्यू कितना है माइनस तीन, डी का वैल्यू कितना है माइनस एक बट्टा दो और माइनस और माइनस तीन, इसको करेंगे तो माइनस एक बट्टा दो प्लस तीन है ना। अब इस ये क्या हो जाएगा माइनस एक तीन दूना छः प्लस छः बट्टा दो, छः में से एक गया तो पाँच बट्टा दो, इसका क्या बना कॉमन डिफरेंस बचा है ना। अब मुझे ग्यारहवां पद चाहिए, यानी एक ए ग्यारह चाहिए तो क्या लिखेंगे ए प्लस टेन डी, और ए की वैल्यू क्या लिखेंगे माइनस तीन प्लस टेन, और डी की वैल्यू क्या डालेंगे आ, प्लस पाँच बट्टा दो, दो से दो पंच दस कटेगा, पाँच क्या होगा पच्चीस, तो ये फाइनल हमारा हो गया माइनस तीन और प्लस पाँच पच्चीस, ये आ गया बाईस हमारा सही आंसर, ठीक है। तो ग्यारहवां पद इसका क्या होगा बाईस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अगला थर्टी सेवन, बात अगर थर्टी सेवन की करते हैं तो देखिए क्या होगा, ये आसान क्वेश्चन है, फिर तो डायरेक्ट फॉर्मूला है मेरे ख्याल से, है नहीं। एक मिनट, मेरा पेन थोड़ा फंस गया, हाँ ये देखिए <clears throat> थर्टी सेवन, यदि समांतर श्रेणी का पहला पद ए और सार्व अंतर डी हो तो प्रथम एन पदों का योगफल, डायरेक्ट फॉर्मूला है n by two into two A plus n minus one into D, option number B सही आंसर है, ठीक। अगला थर्टी एट देखिए, यदि किसी समांतर श्रेणी का सार्व अंतर माइनस दो हो और एनमा पद ए एन तो A seventeen minus A thirteen क्या होगा, है ना, A seventeen minus A thirteen मुझे चाहिए, तो ए सेवेंटीन के लिए फॉर्मूला क्या होगा A plus sixteen D minus A thirteen के लिए क्या होगा ए प्लस ट्वेंटीन डी, है ना। अब ए की वैल्यू देखो क्या, ए की वैल्यू है, नहीं पता मुझे, छोड़ देते हैं, ए प्लस है नहीं, डी की वैल्यू कितनी है, डी की सार्व अंतर है माइनस दो, तो माइनस दो है तो ये क्या हो जाएगा ए माइनस बत्तीस है नहीं, क्योंकि माइनस दो हमने डाल दिया, और ये माइनस ए और ये हो जाएगा डी की वैल्यू, यहाँ देखो यहाँ जैसी डी की वैल्यू माइनस दो डालेंगे तो ये पहले हो जाएगा माइनस चौबीस और माइनस चौबीस फिर यहाँ माइनस से गुना जाएगा तो क्या बन जाएगा प्लस चौबीस, है नहीं। तो ये देखिए ए से ए तो कट गया, ये तो ए था ना, ए से ए कट गया, तो क्या बच गया हमारा माइनस बत्तीस और प्लस चौबीस, तो क्या बचा माइनस आठ, है नहीं, माइनस आठ। तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा सही हो गया, डी नंबर आंसर सही हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया सही, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही, क्योंकि अड़तीस क्वेश्चन थे इस चैप्टर में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, समझते रहिए। अगर आपको कोई भी समस्या होता है तो हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं, और वीडियो आपको कैसा लगता है वो भी कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। तो चलिए, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, दोस्तों में शेयर कर दे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। मिल, जय हिंद, जय भारत।